दोस्तों काफ़ी टाइम हो चुका है और दोस्तों अब हम सबका इंतज़ार ख़त्म होने जा रहा है, क्योंकि हम सभी के बीच में हॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री और बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री की तीन मेगा बजट फिल्में रिलीज़ होने जा रही है। और दोस्तों तीनों का जो बज़ है, जो क्रेज़ है, वो अपने आप में कहीं ज़्यादा बना हुआ है। जी हाँ, अगर हम बात करें फिल्म राम सेतु की, तो यह मूवी एक काफ़ी बेहतरीन और माइंड ब्लोइंग फिल्म है। आज हम आपको बताएंगे इस मूवी के बजट, स्क्रीन काउंटिंग और दोस्तों कलेक्शन के बारे में। साथ ही साथ दोस्तों हम बात करेंगे फिल्म ब्लैक एडम के बारे में और दोस्तों आपको बताएंगे फिल्म thank God के भी बजट, स्क्रीन काउंटिंग और दोस्तों कलेक्शन के बारे में। तो दोस्तों अगर आप इन तीनों फिल्मों के काफ़ी बड़े फैन हैं और अगर आप फैन हैं अक्षय कुमार सर के, डेविड जॉनसन के और दोस्तों अगर आप फैन हैं अजय देवगन सर के, तो आपके और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक करना ना भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों, मेरा नाम है आकाश, आप देख रहे हैं Av box office. चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों अगर हम बात करें फिल्म राम सेतु की, तो यह मूवी एक भारतीय एडवेंचर एक्शन थ्रिलर फिल्म है, जिसके अंदर आपको अक्षय कुमार सर, जैकलिन फर्नांडिस, नुसरत भारूचा और सत्यदेव जैसे बेहतरीन एक्टर काम करते हुए नजर आते हैं। फिल्म को डायरेक्ट करा है अभिषेक शर्मा ने और फिल्म को प्रोड्यूस करा है अनुराग भाटिया ने। दोस्तों आपको जानकारी के लिए बता दें कि अभिषेक शर्मा वही डायरेक्टर है जिन्होंने इसके पहले द जोया फैक्ट और सूरज पे मंगल भारी जैसी बेहतरीन फिल्में बनाई हैं। दोस्तों आपको जानकारी के लिए बता दें कि राम सेतु मूवी जिसका बजट तीस एक सौ तीस से 150 करोड़ के बीच में बताया जा रहा है और दोस्तों मूवी को हम सभी के बीच में 3500 स्क्रीन पर रिलीज करा जाएगा, जिससे कहना गलत नहीं होगा कि आखिरकार राम सेतु मूवी को एक काफ़ी बड़ी ऑक्यूपेंसी देखने के लिए मिल सकती है। पर दोस्तों बात करें कि आखिरकार ऑडियंस की तरफ से मूवी को सपोर्ट कैसा देखने के लिए मिल रहा है, तो दोस्तों जब से राम सेतु मूवी का ट्रेलर लॉन्च करा गया है तब से ही दोस्तों हम सभी के बीच में इस मूवी का बज़ और क्रेज सातवें आसमान पर पहुंच चुका है और ऑडियंस इस मूवी को देखने पर बिल्कुल तत् पे खड़ी है। यही कारण है कि इस मूवी के ट्रेलर को अभी तक 28 मिलियन व्यूज मिल चुके हैं और जिस तरीके से फिल्म का बज़ और क्रेज बना हुआ है उससे कहना गलत नहीं होगा कि फिल्म राम सेतु मूवी अपने पहले दिन 20 करोड़ रुपए तक की ओपनिंग ले सकती है। फिल्म का पहले दिन का ग्रॉस कलेक्शन 28 करोड़ रुपए का होगा और दोस्तों यह फिल्म ओवर से यानी कि दोस्तों विदेशी मार्केट से लगभग 12 करोड़ रुपए कमा लेगी, जिसका वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन पहले दिन का 40 करोड़ रुपए तक हो सकता है। और दोस्तों आपको जानकारी के लिए बता दें कि अगर मूवी का एक बजट 145 करोड़ रुपए रहा तो मूवी को हिट होने के लिए 155 करोड़, सुपर हिट होने के लिए 160 करोड़ और दोस्तों ब्लॉकबस्टर होने के लिए 200 करोड़ का आंकड़ा पार करना होगा, तब जाके दोस्तों film Ram Setu all time blockbuster हो पाएगी। वहीं पे दोस्तों अगर हम बात करें फिल्म ब्लैक एडम की, तो दोस्तों हॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री की डीसी कॉमिक की बेहतरीन much awaited film Black Adam, जिसके अंदर आपको डेविड जॉनसन काम करते हुए नजर आते हैं। आपको जानकारी के लिए बता दें कि इस मूवी को डायरेक्ट करा है।
जाउमी कोलेट सेरा ने। और दोस्तों जो मूवी का रन टाइम है वो दो घंटे चार मिनट का रखा गया है, जिससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मूवी के अंदर आपको कुछ भी फालतू की चीज़ें देखने के लिए नहीं मिलेगी। और दोस्तों जो मूवी का बज़ और जो क्रेज़ है वो केवल डेविड जॉनसन के नाम से जुड़ने के बाद ही बन चुका है। जी हाँ दोस्तों, डीसी कॉमिक ने काफ़ी बड़ा मुद्दा लिया और दोस्तों इस मूवी को हम सभी के बीच में दो सौ मिलियन डॉलर के अंदर बना करके खड़ा कर दिया। अब दोस्तों अगर हम बात करें कि आखिरकार ब्लैक एडम हिंदी वर्जन में कितने करोड़ रुपए कमा सकती है, तो जिस तरीके से फिल्म का बज़, क्रेज और ऑक्यूपेंसी बनी हुई है, मुझको लगता है कि कहीं ना कहीं यह फिल्म अपने पहले ही दिन अट्ठारह करोड़ रुपए तक की ओपनिंग ले सकती है और दोस्तों रच सकती है एक नया इतिहास। वैसे दोस्तों आपके ओपिनियन क्या है कि बाकी डीसी मूवीज की तरह ब्लैक एडम भी एक काफ़ी बड़ी ब्लॉकबस्टर होगी या फिर नहीं, कमेंट करके जरूर बताइएगा। और दोस्तों आपके और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। चलिए दोस्तों अब हम बात करते हैं हमारी तीसरी और आखिरी मूवी के बारे में। तो दोस्तों हमारी तीसरी फिल्म है बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री की much awaited film thank God, जिसके अंदर आपको अजय देवगन, राकुल प्रीत सिंह और सिद्धार्थ मल्होत्रा जैसे बेहतरीन एक्टर काम करते हुए नजर आ रहे हैं। दोस्तों आपको जानकारी के लिए बता दें कि इस मूवी को डायरेक्ट कर रहे हैं इंद्र कुमार जी और फिल्म को प्रोड्यूस करा है भूषण कुमार ने। दोस्तों आपको जानकारी के लिए यह भी बताना चाहूँगा कि इंद्र कुमार जी वही डायरेक्टर है जिन्होंने इसके पहले कई सारी फिल्मों का प्रोड्यूस और डायरेक्ट करा है। जैसे कि हम सभी के बीच में इनकी पहली फिल्म थी मस्ती, दूसरी फिल्म थी धमाल, तीसरी फिल्म थी डबल धमाल, चौथी फिल्म थी ग्रैंड मस्ती, पांचवी फिल्म थी टोटल धमाल, जिसको हम सभी के बीच में काफ़ी ज़्यादा सराहना दी गई और दोस्तों काफ़ी ज़्यादा पसंद करा गया। उसके बावजूद भी दोस्तों अब इनकी बेहतरीन फिल्म thank God निकल के आ रही है। और दोस्तों आपको जानकारी के लिए बता दें कि thank God का जो पहला ट्रेलर था उसको लगभग लगभग उन पचास मिलियन व्यूज मिल चुके थे और दोस्तों thank God movie के सेकेंड ट्रेलर को तेईस मिलियन व्यूज मिल चुके हैं, जिससे कहना गलत नहीं होगा कि इस फिल्म का जो सॉन्ग है मनी के, उसको लगभग छियासी मिलियन व्यूज मिल चुके हैं। यानी कि इस फिल्म का जो बज़ है, जो क्रेज है, वो दूसरी फिल्मों से काफ़ी ज़्यादा है और दोस्तों काफ़ी ज़्यादा हट के बना हुआ है। अब अगर हम बात करें कि film thank God movie अपने पहले दिन कितने करोड़ रुपए की ओपनिंग ले सकती है और फिल्म का बज़ और क्रेज कैसा बना हुआ है, तो दोस्तों जिस तरीके से फिल्म का बज़ और क्रेज देखने के लिए मिल रहा है, film thank God movie अपने पहले दिन अट्ठारह से उन्नीस करोड़ रुपए तक की ओपनिंग ले सकती है, क्योंकि दोस्तों फिल्म का बजट है एक सौ पैंतालीस करोड़ रुपए, तो मूवी को हिट होने के लिए एक सौ पचपन करोड़, सुपर हिट होने के लिए एक सौ पैंसठ करोड़ और ब्लॉकबस्टर होने के लिए ढाई सौ करोड़ से ज़्यादा का कारोबार करना होगा। और इस मूवी को हम सभी के बीच में तीन हज़ार आठ सौ स्क्रीन पर रिलीज करा जाएगा। अब दोस्तों आपके ओपिनियन क्या है, आप इस मूवी को देखने जाएंगे या नहीं, कमेंट करके जरूर बताइएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।